Hello friends, welcome to the official YouTube channel of M S official. RRB NTPC और आने वाले अदर एग्ज़ाम्स की तैयारी के लिए हम लगातार वीडियोस अपलोड कर रहे हैं अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। और सबसे बड़ी बात यह है कि उसका एक पॉजिटिव रिज़ल्ट आ रहा है। इसके लिए मैं आप सभी व्यूवर्स को और हमारे सभी सब्सक्राइबर्स को तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं भूगोल से ही संबंधित कुछ ऐसे क्वेश्चन और उनके आंसर्स पर जो कि लगातार परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। चाहे आप यूपीएससी की बात कर लीजिए, चाहे यूपीपीसीएस की बात कर लीजिए, चाहे टेंथ और ट्वेल्थ लेवल पे होने वाले अदर गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स के बारे में बात कर लें। सो फ्रेंड्स, आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है उसमें ये लिखा हुआ है कि सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है। तो सबसे ऊंचा जलप्रपात साल्टो एंजिल जो कि वेनेजुएला में है वो है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि डोडोमा किस देश की राजधानी है। तो डोडोमा तंजानिया देश की राजधानी है। युगांडा की राजधानी क्या है? युगांडा की राजधानी कंपाला है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको जो है कि देखने को मिल सकता है ये आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड या फिर हम रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की अगर बात करें, साथ ही साथ अगर हम सीजीएल की बात करें तो ऐसे प्रश्न आपको ज़रूर देखने को मिल सकते हैं जो कि भूगोल से संबंधित हैं। तब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और इम्पॉर्टेंट है, आइए इस बारे में फिर से इसको पढ़ते हैं। कहता है कि किस दिन पृथ्वी से सूर्य की दूरी न्यूनतम होती है, तो वो तीन जनवरी को होता है। उसके बाद है ये है कि माइनस वन डिग्री देशांतर की सबसे अधिक दूरी न्यूनतम होती है भूमध्य रेखा पर। धारता चालीसा क्या है? दक्षिणी गोलार्ध में चालीस अंश के अक्षांश के पास का स्थान जहां तेज पछुआ हवाएं चलती हैं उन्हें हम बोलते हैं धारता चालीसा। उसके बाद माओरी का मूल निवास कहाँ है? तो माओरी का मूल निवास न्यूजीलैंड में है। तुंगभद्रा तथा मीमा की नदियां किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो यह है कृष्णा नदी की सहायक नदी। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो वह है पारसनाथ। इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक लाइन यहाँ पे जो है दिख रही होगी, ये है यहाँ पे, ये जीएस आरआरबी के लिए अति महत्वपूर्ण है, इसे ज़रूर पढ़ें। तो फ्रेंड्स इसीलिए मैं वीडियोस ये बना रहा हूँ क्योंकि मैं वीडियोस में उन्हीं क्वेश्चंस और उन्हीं आंसर्स की बात कर रहा हूँ, उन्हीं टॉपिक्स की बात कर रहा हूँ जो कि हमेशा एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रीज़न, अगर आप पाँच मिनट इस वीडियो को देखते हैं तो पाँच मिनट आपका यूटिलाइज हो, आप उन चीज़ों को ही देखें जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट है। सीधी बात, नो बकवास, ये वाली कंडीशन है हमारे चैनल के साथ। हम सीधे क्वेश्चंस की बात करते हैं, हम सीधे उस काम की बात करते हैं जो कि आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं इस चीज़ को।
अगला क्वेश्चन है कि बर्फ में स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब पड़ने पर जो है कि बढ़ने पर गलनांक घट जाता है। स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है जबकि वायु एक मिश्रण है। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ये अध्ययन किया जाता है आपके पारिस्थितिकी तंत्र या पारिस्थितिकी विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है, जिसको हम इकोलॉजी भी बोलते हैं। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन ये है कि फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो फूलों के संवर्धन के विज्ञान को, जिसमें हम फूल के बारे में बात करते हैं, पुष्प के बारे में बात करते हैं, उनके संवर्धन, उनके बचाव, उनमें क्या बेहतरीन चीज़ें हो सकती हैं, नई कैसे जो है कि प्रजातियां आ सकती हैं, ये सारी बातें हम करते हैं फ्लोरिकल्चर में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण बल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो ये आप इस चीज़ को देख सकते हैं, F is equal to M A, force is equal to M A. तो यहाँ से where F denotes the force of the relative mass and M is related to mass and A is the acceleration. अब इसके बाद हम बात करते हैं, अगला है कि निम्नलिखित में से कौन एक स्थायी कण, अस्थायी कण है? तो न्यूट्रॉन जो है वो अस्थायी कण है। आपको पता होना चाहिए कि अगर हम परमाणु की बात करते हैं तो परमाणु के नाभिक में, अगर ये परमाणु है तो परमाणु के नाभिक में तीन प्रकार के कण पाए जा, दो प्रकार के कण पाए जाते हैं जो कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। परमाणु की अगर हम बात करें तो टोटल तीन प्रकार के कण पाए जाते हैं, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन एंड न्यूट्रॉन। अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करें तो परमाणु के नाभिक के चारों ओर जो कि कक्ष हैं उनमें गति करते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो है कि उसके नाभिक में रहते हैं। इलेक्ट्रॉन पे हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है, ऋणात्मक आवेश होता है। उसी जगह प्रोटॉन पे अगर हम बात करें तो हमेशा पॉजिटिव मतलब धनात्मक आवेश होता है। वही न्यूट्रॉन जो है उदासीन होता है, मतलब उस पर कोई भी चार्ज नहीं होता। तो फ्रेंड्स ये सब चीज़ें थी जो कि इंपॉर्टेंट थी। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो अभी मैंने आपको बेहतरीन ढंग से बताया कि परमाणु के बारे में। परमाणु नाभिक के अवयव की अगर बात करें तो परमाणु के नाभिक का जो प्रमुख अवयव है वो है प्रोटॉन। इसलिए क्योंकि अगर ये आपका परमाणु है तो परमाणु का नाभिक ये होगा। अगर परमाणु का नाभिक ये है तो उसमें दो चीज़ें पाई जाने वाली है, P for proton and N for neutron. Neutron पूरी तरीके से उदासीन है तो इसके, इसके लिए हम इसको अवयव नहीं कह सकते। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज है, इसलिए हम ये कह रहे हैं कि इसका जो प्रमुख अवयव है, जो इंपॉर्टेंस रखता है जो है कि नाभिक में, नाभिक पॉजिटिव है तो उसका रीज़न केवल और केवल प्रोटॉन है। तो ये रहा फ्रेंड्स जिस पे हम लोगों ने आज बात किया इस वीडियो में। टोटल 10 से अधिक क्वेश्चंस हम लोगों ने इस 5 मिनट के अंदर देखे। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ज़रूर अच्छा लगा होगा, क्योंकि हमने केवल और केवल पढ़ाई से ही रिलेटेड बातें की। सीधी बात करनी है, सीधे पढ़ाई की बात करनी है, सीधे तैयारी की बात करनी है, इसके अलावा कुछ और नहीं। सो फ्रेंड्स ये पहला वीडियो था हमारे चैनल पे जो कि आज अपलोड हुआ। उसके बाद अभी हम लोग लगातार वीडियोस अपलोड करने वाले हैं, सो हमारे साथ आप बने रहें और ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एक दिन में यहाँ पर कम से कम पाँच से छः वीडियोज़ अपलोड होती हैं जो कि RRB NTPC और अदर एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो हमारे साथ बने रहें और बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।